लेकिन आज एक और जो बड़ा development होने वाला है उसके तहट LSE पर आज भारतिय सेना और चीनी सेना के प्रतनिदी मंडल लेहे के चुशूल में मुलाकात करेंगे थोड़ी देर में यानि करीब साड़े दस बजे ये बैठक शुरू होगी सूत्रों की माने तो बैठक का एजंडा दोनों देशों के बीच सेनाओं को पीछे हटाने के मुद्दे को आगे बढ़ाना है भारत की तरफ बाचीत की अगवाई चौधमी कोर की कमांडर लेफटनेंट जेनरल हरिंदर सिंह करेंगे तो चीन के प्रतनीदी मेजर जेनरल लिन लियो होंगे इस महीने दोनों देशों के सेन्य अधिकारियों की ये तीसरी बाचीत होगी इससे पहले 6 जून और 22 जून को दोनों देशों के बीच सेन्य बाचीत हुई थी 15 जून को गलवान में हिंसक छड़प हुई थी अब आज की जो बैठक है जो कुछी देर में शुरू भी होने वाली है क्या उम्मीदें इस बैठक से हम लगा सकते हैं देखिए अब दो राउंड की वारता हैं जैसे आपने बिल्कुल सही कहा हो चुकी है जनल लियू लिन और जनल हरंदर सिंग के बीच उसमें जो जो बाते हुई थी और खासतोर पर गलवान से चीन की सेना के पीछे हटने भारत के उसको वेरिफाई करने और उसके बाद भारत की सेना के पीछे हटने की बात ये 22 जून को हुई थी अब जो बात होगी वो ये होगी क्या दोनों सेनाई पीछे हटी हैं दोनों इसको क्या verify करती हैं और उसके बाद क्या यही चीज हम पेंगोंग सो में डेप साइंग में डेम चॉप में जो अलग अलग जगा फ्लाश पॉइंट भारत और चीन के बीच बन गए है मिनाक्षी क् इस एक्सपेरिमेंट को इस परीक्षण को जो गलवान में शुरू किया उस तो बाकी इलाकों में भी किया जा सकता है या नहीं इसमें भारत चीन को दोटू कहेगा कि चीन ने पिछली बार वादा तो किया कि वो पीछे हटेगा लेकिन पीछे हटने के बज़ाए चीन ने अतिरिक सेने बल और आगे बढ़ा दिये थे जो फाइनली 22 जून के बाद चीन ने पीछे किये कुछ सेने अतिरिक बल पीछे किये लेकिन उनकी सेना अभी भी मौजूद है उस खेत्र में पानी आने की वज़े से चीन की सेना को और गाडियों को गलवान घाटी में रहने म रही है तो क्या वह बहाना बनाते वे चीन ये दिखावा करेगा कि वह पीछे हट रहा है लेकिन बाकी लाकों में बना रहेगा ऐसे कई मुद्दे है भारत ये दो चीन से कह चुका है कि अप्रेल की स्थिती मीनाक्षी एक फिर लागू करना जरूरी है यानि चीन को फिंग लागू करना जरूरी है तो को की सवके अप्रेल को खेवा कर तो की लागू क desc